चुटकी चिड़िया अपने बच्चों के साथ फिर से बस्ती में रहने के लिए वापस आती है। आने के बाद सभी पशु पक्षी मिलजुल कर खुशी से रहते हैं और बस्ती का कौवा राजा पिल्लू चील को अपने दरबार में बुलाकर उसका स्वागत करता है और पिल्लू चील को अपने बस्ती का और सभी पशु पक्षियों का रखवाला घोषित करता है। सब पशु पक्षी पिल्लू को अपना लेते हैं। पिल्लू चील को बड़ा ही सम्मान देते हैं। यह देखकर चुटकी चिड़िया और उसका परिवार बहुत ही खुश होता है और वो सारे मजे से रहने लगते हैं। पिल्लू चील बस्ती के सारे पशु पक्षियों को और दूसरे चील पक्षियों से और सांप से बचाता रहता है। एक दिन चुटकी चिड़िया बीमार हो जाती है तो पिल्लू चील बोलता है कि
माँ, आज मैं खाना लेने जाता हूँ। चुट
चिड़िया बोलती है, ठीक है जा, लेकिन जल्दी वापस आना। तो पिल्लू चील अपने परिवार के खाने की तलाश में कहीं दूर चला जाता है। इधर बस्ती में एक बुरा कौवा रहता था। वो चाहता था कि पिल्लू चील बस्ती से हमेशा के लिए चला जाए। वो पिल्लू चील से बड़ी ही नफरत करता था। सारे चिड़िया और पशु पक्षी अपना रखवाला मानते थे, इसीलिए वो उसको पसंद नहीं करता और वह उसका बदला लेना चाहता था। तो उसने देखा कि पिल्लू चील सुबह खाने की तलाश में बहुत ही दूर चला गया है। तो उसने एक योजना बनाई कि आज कैसे भी करके पिल्लू चील को हमेशा के लिए बस्ती से निकाला जाए। वो सोचने ही लगा, तभी उसने शंभू चिड़िया के घोंसले उसे दो बच्चे दिखाई दिए। शंभू चिड़िया तो घोंसले में नहीं थी, तो बुरे कौवे ने सोचा कि यह शंभू चिड़िया के बच्चे को क्यों ना मैं खाऊं और उसका इल्जाम पिल्लू चील पर लगा दूं। बुरे कौवे ने जैसे सोचा वैसा ही किया। शंभू चिड़िया के बच्चे को खाया और अपने मुंह में लगे खून को साफ कर दिया। कौवा राजा के पास चला गया और कौवा राजा को बोला।
राजा जी, राजा जी, हमारे साथ बहुत ही बड़ा धोखा हुआ है।
तो कौवा राजा बोला,
अरे क्या हुआ, हमारे साथ क्या धोखा हुआ?
बुरा कौवा बोला।
राजा जी, हमने बड़े विश्वास से आओ पिल्लू चील को अपने बस्ती में रहने के लिए बुलाया, उसको हमारा रखवाला बनाया, लेकिन उसने बड़ी बेरहमी से शंभू चिड़िया के दो बच्चों को मार डाला और वो वहां से कहीं दूर जंगल में भाग गया। हमें जल्दी से जल्दी उसको पकड़कर कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए। यह फिर उसको हमेशा के लिए बस्ती से निकालना चाहिए।
तो कौवा राजा क्रोधित होकर सिपाहियों से बोलता है।
सिपाहियों, जल्दी से जाओ और पिल्लू चील को पकड़कर मेरे सामने ले आओ।
सिपाही पिल्लू चील को पकड़कर ले आते हैं।
इधर पिल्लू चील आने से पहले ही राजा जी के दरबार में चुटकी चिड़िया, उसके बच्चे शंभू चिड़िया और सभी बस्ती के पशु पक्षी पहले से ही बैठे हुए थे। पिल्लू चील के मुंह पर लगे खून को देखकर वो सबको लगता है यह सच में पिल्लू चील ने ही शंभू चिड़िया के दो बच्चे को खाया है। तभी कौवा राजा बोलता है,
पिल्लू चील, हम सब ने तुम पर बहुत ही बड़ा विश्वास किया, तुझे हमारे बस्ती में वापस बुलाया और बड़े सम्मान के साथ हमा, हमारा रखवाला घोषित किया, लेकिन तूने हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा किया और तुम्हारे परिवार को आज सजा मिलेगी।
इधर पिल्लू चील को किसी ने बोलने का मौका ही नहीं दिया। तभी चुटकी चिड़िया बहुत ही क्रोधित होकर बोलती, पिल्लू तुम्हारे मुंह में तो खून लगा है, मतलब तूने शंभू चिड़िया के बच्चे को खाया है। मैंने तो तुम्हें मेरे बेटे जैसा माना, मुझे ऐसा लगा कि तुम मेरे बेटे हो, तुझे प्यार दिया, तुझ पे इतना विश्वास किया, इतना भरोसा किया, लेकिन तूने यह क्या किया? कल तो तुम मेरे बच्चों को भी खाओगे। तुम बहुत प्यार, तुझे बहुत ही प्यार दिया, लेकिन तू दूसरे चील के जैसा ही निकला। तूने हम तूने हम सबको धोखा दिया, एक माँ की दिल को बहुत ही दुख दिया। मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। तू हम हमें हमेशा के लिए छोड़कर चले जाओ, मैं तुम्हारा मुंह नहीं देखना चाहती। चुटकी चिड़िया फुट फुट कर रोने लगी। इधर पिल्लू चील के भाई भी पिल्लू को बुरा भला कहने लगे, तुम हमारे भाई होने के काबिल नहीं हो, तुम यहाँ से निकल कर जाओ। यह अपने माँ और भाइयों की बात सुनकर पिल्लू चील फुट फुट कर रोने लगा।
मेरे अपने को ही मुझ पर भरोसा नहीं तो बाकी लोगों का तो क्या करेंगे।
और यह फुट फुट कर पिल्लू चील रोने लगा और कहने लगा कि
मैंने कुछ नहीं किया।
लेकिन उस, उसके मुंह पर लगे खून चील होने के वजह से कोई विश्वास ही नहीं कर रहा था। यह देखकर पिल्लू चील बहुत ही दुखी हो गया और चुप बैठ गया। इधर उधर सारे बस्ती वाले पशु पक्षी कहने लगे कि पिल्लू चील और उसके परिवार को बस्ती से निकाला जाए। यह सुनकर राजा जी आदेश देते हैं कि,
चुटकी चिड़िया और उसका परिवार पिल्लू चील के सहित हमारे बस्ती से हमेशा के लिए छोड़कर तुम चले जाओ।
लेकिन पिल्लू चील बोलता है,
राजा जी, इसमें मेरे परिवार की कोई गलती नहीं है और मेरे परिवार ने भी मेरे ऊपर विश्वास न करके मेरा साथ छोड़ दिया है, तो मेरे माँ और मेरे भाइयों को यह रहने दो। मैं खुद ही अकेले यह बस्ती हमेशा के लिए छोड़कर कहीं दूर चला जाता हूँ।
राजा जी बोले,
ठीक है, तुम यहाँ से निकल जाओ।
इधर पिल्लू चील बहुत दुखी हो जाता है, क्योंकि इस समय वो कुछ भी कहने कोई विश्वास ही नहीं कर रहा, भरोसा नहीं करेगा। तो पिल्लू चील बहुत दुखी होकर बस्ती को हमेशा के लिए छोड़कर चला जाता है। उसके बाद सारे बस्ती के पशु पक्षी अपने अपने घर चले जाते हैं। चुटकी चिड़िया भी अपने बच्चों के साथ घर चली जाती है। इधर बुरा कौवा मन ही मन में खुश होकर वो भी उसके घर में चला जाता है। उसने योजना बनाई और वो सफल हो गई और पिल्लू चील को बस्ती से भगाने का उसका सपना पूरा हो गया। बुरा कौवा भी अपने घर बड़ी खुशी से आता है और बड़ी खुशी से अपने बीवी से कहता है कि सब कुछ बताता है कि उसने कैसे योजना करके पिल्लू चील को बस्ती से हमेशा के लिए निकाल दिया। यह सुनकर बुरे कौवे की बीवी कहती है, यह आपने क्या किया? आपने बहुत ही बुरा किया। आज पिल्लू चील नहीं आता तो मैं और हमारे बच्चे आपके सामने नहीं होते। तो बुरा कौवा कहता है,
यह तुम क्या कह रहे हो?
तो
वो तो हमारा दुश्मन है।
तो बुरे कौवे की बीवी कहती है, हमारा दुश्मन नहीं, हमारा रखवाला है। आज सुबह एक सांप ने मेरे ऊपर और मेरे बच्चों के ऊपर हमला क्या किया तो हम बहुत ही डर गए। हमें उस बड़े सांप से बचने के लिए चिल्लाकर मदद मांग, कोई हमें बचाओ, मेरे बच्चों को बचाओ। तभी पिल्लू चील यहाँ दूर से कहीं जा रहा था। उसने मेरी आवाज़ सुनकर वो आया। उसने वो बड़े सांप को मार डाला, उस सांप से हमें बचाया और यहाँ से पिल्लू चील चला गया। पिल्लू चील तो हमारे बेटे जैसा, ये सोचकर पिल्लू चील हमारे बेटे जैसा है, वो तो हमारा रखवाला है। यह कहते वो फुट फुट कर रोने लगी। तभी बुरे कौवे को अपने गलती का एहसास हो गया।
जिसे अपना दुश्मन मानता था वो तो हमारा रखवाला निकला, मेरे परिवार का रखवाला निकला। उसने मेरे परिवार की जान बचाई और मैंने तो उसको बहुत ही दुख दिया। बस्ती से हमेशा के लिए उसको निकाल दिया। बुरा कौवा रोने लगा।
तभी बुरे कौवे की बीवी बोलती है कि सुनिए जी, अभी भी इतनी देर नहीं हो गई, हम पिल्लू को वापस हमारी बस्ती में बुलाते हैं। चलो राजा जी के पास और आपको अपनी गलती मान लेनी चाहिए। तो बुरा कौवा उसके परिवार के साथ राजा जी के दरबार में चले जाते हैं और सब कुछ बताते हैं। राजा जी अपने सिपाहियों को आदेश देता है कि पिल्लू को वापस वा, वापस बस्ती में बुलाए जाए। और इधर चुटकी चिड़िया उसके बच्चों के साथ शंभू चिड़िया और बस्ती वाले सभी बस्ती के पशु पक्षी राजा जी के दरबार में पहले ही बैठे हुए थे। पिल्लू चील की कोई गलती नहीं, ये बात सबको पता चल गई। बुरे कौवे की गलती है, सारे बस्ती वाले को ये बात पता चल गई। राजा जी राजा जी ने बुरे कौवे को सजा सुनाई। पिल्लू चील को लाने के लिए सिपाही पिल्लू चील को लाने के लिए जो सिपाही गए थे वो वापस चले आए। पिल्लू उसके साथ नहीं आया। तभी बुरा कौवा चुटकी चिड़िया को बोलता है
कि चुटकी चिड़िया, अब तुम ही पिल्लू चील को मना सकती हो, अपनी बस्ती में ला सकती हो।
तो चुटकी चिड़िया को बहुत ही दुख हुआ। यह सुनकर वो फुट फुट कर रोने लगी। उसने विश्वास ही नहीं किया था। वो मन ही मन में रोने लगी और पिल्लू चील को लेने उसके पास चली गई। पिल्लू चील के पास चली जाती चुटकी चिड़िया उसके गले लगती है और फुट फुट कर रोने लगती है। पिल्लू चील भी रोने लगता है। चुटकी चिड़िया और उसके बच्चे का कहना मानकर पिल्लू चील फिर से बस्ती में वापस चला आता है। पिल्लू चील अपनी बस्ती में वापस आने के बाद बस्ती के सारे पशु पक्षी बड़ी खुशी से उसका स्वागत करते हैं और फिर से पिल्लू चील उस बस्ती का रखवाला बन जाता है।